Hello students, welcome to our channel Ajay sir commerce classes. बेटा आपके लिए लेकर आ रहा हूं बिजनेस सर्विसेज, और इसमें हमने पहले बैंकिंग को डिस्कस कर लिया है। बैंकिंग यानी बैंकिंग की टोटल डिटेल, दो वीडियो मैंने बैंकिंग के ऊपर बनाई है, इसे आप मेरी playlist में जाकर देख सकते हैं। और आज मैं तीसरी वीडियो के लिए आ रहा हूं आपके पास इंश्योरेंस। अब ये बहुत अच्छी सी चीज है इंश्योरेंस। अब इंश्योरेंस है क्या? इंश्योरेंस है क्या? अब इंश्योरेंस को समझना है हमें। अब नाम तो कई बार सुना होगा अपने इंश्योरेंस का। अब इंश्योरेंस क्या है? इंश्योरेंस कुछ स्पेशल चीज नहीं है। इंश्योरेंस, इंश्योरेंस एक कॉन्ट्रैक्ट है। क्या है इंश्योरेंस? एक कॉन्ट्रैक्ट है। किस चीज के बीच में? भाई दो पार्टी हैं, दो पार्टी हैं। एक वो जो इंश्योरेंस को ले रहा है, परचेज कर रहा है, एक जो इंश्योर्ड कर रहा है हमें, यानी एक कंपनी। एक तो है कंपनी जिसका नाम है इंश्योरर। कौन है वो? इंश्योरर। इंश्योरर यानी कंपनी। और दूसरा कौन है? इंश्योर्ड। यानी इंश्योरेंस के अंदर दो चीजें हुई, एक तो हुआ इंश्योरर और एक हुआ इंश्योर्ड। यानी insurance is the contract between two और मोर पर्सन, जिसमें जो इंश्योरर है वो इंश्योर्ड करता है, मतलब जो इंश्योरर है वो एश्योरेंस दे रहा है इंश्योर्ड को कि आपको जो एक मॉनेटरी लॉस होगा उसको एक पर्टिकुलर अमाउंट के बदले, पर्टिकुलर अमाउंट क्या है वो? प्रीमियम। यानी कि जो इंश्योर्ड है उसको एक प्रीमियम की अमाउंट इंश्योरर को देनी होगी। कंफ्यूज तो नहीं हो रहा ना मेरे वर्ड में? एक मैं वर्ड यूज कर रहा हूं इंश्योरर और एक मैं वर्ड यूज कर रहा हूं इंश्योर्ड। इंश्योर्ड वो पर्सन है जिसने अपने लिए इंश्योरेंस लिया है, और इंश्योरर जो इंश्योरर है वो कंपनी है। इंश्योरर कौन है? वो एक कंपनी है, यानी इंश्योरेंस कंपनी, आईसीआईसीआई लंबार्ड यानी इंश्योरेंस कंपनी, इंश्योरर, इंश्योर्ड जिस पर्सन ने उससे एक पॉलिसी ली है, यानी कि पर्टिकुलर प्रीमियम के बदले जो इंश्योरर है, इंश्योरर है वो इंश्योर्ड को प्रोटेक्ट कर रहा है। ध्यान देना, ध्यान देना इस बात पे, केवल मॉनेटरी लॉस के लिए। ऐसा नहीं है कि कोई मर गया तो उसको जिंदा कर देगी इंश्योरेंस कंपनी, जिंदा नहीं करेगी। उसके मॉनेटरी लॉस को जिस अमाउंट तक, जिस हद तक उसने उस इंश्योरेंस को लिया है, यह भी एक कंसेप्ट है हमारे पास, क्योंकि इंश्योरेंस के अपने प्रिंसिपल्स हैं, अपने रूल्स हैं उसके, जिन रूल्स को फॉलो सभी को करना ही होगा। वो एक रूल्स हैं जिन्हें हम कहते हैं principle of insurance, most important. यानी कि एक जनरल व्यक्ति को ये प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेंस की नॉलेज होनी ही चाहिए। जब आप इंश्योरेंस लेते हैं तो ये आपको साथ के साथ जो इंश्योरेंस के प्रिंसिपल्स हैं इनकी नॉलेज चाहिए मुझे। लेकिन हम पहले पढ़ रहे हैं इंश्योरेंस। तो इंश्योरेंस है क्या?
डजेंट मैटर, कुछ टेक्निकल चीज तो नहीं है। Insurance is the contract between two और more person, two और more person, one is insurer, one is insured, where insurer, where insure, insurer, insurer यानी कंपनी, ठीक है, कंफर्म करती है इंश्योर्ड को कि एक पर्टिकुलर प्रीमियम के एक्सचेंज में हम आपको सेफ कर रहे हैं। Safe, safe in the sense of money. जैसे हम बताते हैं कुछ फंक्शन है इंश्योरेंस के, हम इसके थ्रू इंश्योरेंस को और अच्छा समझ लेते हैं। फंक्शन में क्या कहा इन्होंने, प्रोवाइडिंग सर्टेनिटी, प्रोवाइडिंग सर्टेनिटी। अब कह रहा हूं मैं सर्टेनिटी, बट सर्टेनिटी का मतलब सर्टेनिटी नहीं है, मैं आपकी अनसर्टेनिटी को रिड्यूस कर रहा हूं। प्रोवाइडिंग सर्टेनिटी हेडिंग दे रहा हूं मैं आपको, लेकिन मैं आपको सर्टेन थोड़ी कर सकता हूं। मैं आपकी जो अनसर्टेनिटी है उसको अनसर्टेन कर रहा हूं कि आपको जो रिस्क होगा, ठीक है, उस रिस्क को हम कवर कर देंगे एक लिमिट तक। दूसरा है प्रोटेक्शन। फिर बात आ गई, हम आपको प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन थोड़ी दे रहे हैं, प्रोटेक्ट नहीं कर रहे, लेकिन जो आपका लॉस होगा उसको कुछ हद तक कंप्लीट कर देंगे। प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन का मतलब ये बिल्कुल नहीं है। इंश्योरेंस कंपनी कह रही है वी आर प्रोटेक्टिंग, तो प्रोटेक्टिंग कैसे? आपका प्रोटेक्ट कर लेंगे, आप बचा लेंगे, आग लग जाएगी तो बचा लेंगे, आग नहीं लगने देंगे, आग तो लगेगी ना, नुकसान तो होगा ना, चाहे वो फिजिकली है चाहे वो मॉनेटरी है। तो वो इंश्योरेंस कंपनी आपको केवल मॉनेटरी, मॉनेटरी लॉस को कवर करेगी, आपके मेंटली लॉस को कवर नहीं कर सकती है, वो आपके फिजिकल लॉस को कवर नहीं कर सकती है, उसको मनी में कन्वर्ट कर सकती है। तो दैट इज द पॉइंट कि प्रोवाइडिंग सर्टेनिटी तो सर्टेनिटी नहीं दे रही है, वो अनसर्टेनिटी को रिड्यूस कर रही है। प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन नहीं दे रही है, प्रोटेक्ट नहीं कर रही है आपको, ठीक है ना, बट आपको सेफ कर रही है कि आपका जो रिस्क होगा उस रिस्क को इंश्योरेंस कंपनी मॉनेटरी टर्म्स में आपके एक पर्टिकुलर जो प्रीमियम दिया है उस प्रीमियम से आपको जितना हमने इंश्योर्ड किया है उस लिमिट तक आपको हम सेफ्टी देते हैं। रिस्क शेयरिंग। अब इसमें खास बात जो समझनी है, ये तो इंश्योरेंस में हमने पढ़ ली, अब ये इंश्योरेंस कंपनी रिस्क हमें देगी कहां से, ये पेमेंट करेगी कहां से, इंश्योरेंस कंपनी के पास ये पैसा आएगा कहां से, समझ ना भाई। इंश्योरेंस कंपनी है, अब इंश्योरेंस कंपनी कह रही है रिस्क को शेयर कर रहे हैं, तो कैसे शेयर कर रहे हैं? अब एक पॉलिसी एक ही व्यक्ति ने ली है क्या? नहीं, ये policy all over the India और कोई मल्टीनेशनल इंश्योरेंस कंपनी है तो ऑल ओवर द वर्ल्ड, वैसे जनरली अलग-अलग के लिए होता है, पूरी कंट्री को हमने एक ग्रुप बना लिया, उस ग्रुप में हमारे पास लाखों लोगों ने पॉलिसी को लिया है, तो जो लाखों लोगों ने पॉलिसी को लिया है उन लाखों लोगों के बीच में इस रिस्क को शेयर कर रहे हैं। जैसे कि भाई एक चीज को लॉस को शेयर करने के मतलब एक लॉस के लिए एक लाख लोगों ने पॉलिसी ली, अब एक लाख लोगों से मैंने एक एक हजार रुपए का प्रीमियम ले लिया, तो एक एक हजार रुपए का प्रीमियम ले लिया एक लाख लोगों से, तो दस करोड़ रुपए लोग मेरे पास हो गए। अब दस करोड़ रुपए जो मेरे पास इकट्ठे हुए हैं वो उन लोगों के हैं। अब मेरे पास जो इंश्योरेंस है वो मैंने लोगों को दे दिया। अगर किसी में, अब इसमें किसी का नुकसान हो जाता है दस करोड़ रुपए में, दस करोड़ रुपए होने इंश्योरेंस कंपनी के पास किस चीज से, लॉस के लिए, लॉस बाय फायर, तो कंपनी उस दस करोड़ रुपए में से इनको पे करेगी जिसका नुकसान हो जाएगा, और बाकी पैसा कंपनी के पास है। तो रिस्क का शेयरिंग ही तो हुआ है। ऐसा नहीं है इंश्योरेंस कंपनी सारा बचा हुआ पैसा खुद खा जाएंगी, नहीं, उन्हें भी अपने उस पैसे को री इन्वेस्ट करना पड़ता है, पॉलिसी की अमाउंट्स में से रिड्यूस करना पड़ता है, बहुत सारी वर्किंग है। तो उसको समझना पड़ेगा आपको कि सारा प्रॉफिट नहीं ले सकते हैं। ये इसके ऊपर एक जब लॉ पढ़ेंगे ना, मैं आपको समझाऊंगा इंश्योरेंस के पूरे लॉ को डिस्कस करते हैं हम जब लोग, तो रिस्क शेयरिंग समझ रहे हैं ना, यानी इंश्योरेंस कंपनी इस रिस्क को बहुत सारे लोगों को एक साथ इन्वॉल्व कर लेती है, तो रिस्क सबके पास थोड़ा थोड़ा हो गया, यानी सभी ने एक एक हजार रुपए का रिस्क ले लिया। अब दस करोड़ रुपए तक का रिस्क कंपनी उससे पे कर देगी। असिस्ट इन कैपिटल फॉर्मेशन। अब सबसे बड़ा जो रोल है इंश्योरेंस कंपनी का वो ये है कि ये एक बहुत बड़ी ह्यूज कैपिटल हमारी कंट्री के लिए तैयार कर देती है। अब पैसा तो लोगों के पास थोड़ा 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 है, ठीक है, पैसा है, लेकिन अब जब तक एक ह्यूज कैपिटल जनरेट नहीं होगी तो एक बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज हम नहीं लगा पाएंगे। हम जगह जगह इंडस्ट्रीज लगा रहे हैं, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज डेवलप कर रहे हैं, जिससे कि लार्ज प्रोडक्शन हो, कॉस्ट कम हो, ज्यादा इंप्लॉयमेंट मिले। तो कब मिलेगा? जब कैपिटल होगी। तो कैपिटल कैसे आएगी? तो कैपिटल को फॉर्म करने में इंश्योरेंस कंपनी हमारी हेल्प कर रही है। असिस्ट इन कैपिटल फॉर्मेशन, यानी कि देखा ना आपने कि दस करोड़ लोग, दस करोड़ रुपए इकट्ठे हो गए, ये तो एक ही कंपनी के एक लाख ही लोगों की बात है, बीस बीस लाख लोग होते हैं। इंश्योरेंस की प्रीमियम कौन सी एक हजार रुपए की होती है, तो दस हजार, बीस बीस हजार, पचास पचास हजार रुपए का इंश्योरेंस प्रीमियम होता है। तो सोचिए हजारों करोड़, लाखों करोड़ मनी इन्वेस्ट, मनी हमारे पास एक्युमुलेटेड हो जाता है। तो इंश्योरेंस कंपनी उसके थ्रू एक बहुत बड़ी कैपिटल जनरेशन क्रिएट करती है और उस क्रिएशन से लोगों को सेव करती है, यानी कि नई इंडस्ट्री का डेवलपमेंट हो जाता है, वहां से भी रिटर्न आती है। जैसे लाइफ इंश्योरेंस में तो लोगों को लाइफ कभी मरेगा व्यक्ति जब देंगे पैसे, या बीस साल पच्चीस साल, तो कितना पैसा इकट्ठा होता होगा इंश्योरेंस कंपनी पर, सोच रहे हैं आप। तो वो उस पैसे का क्या करेगी इंश्योरेंस कंपनी, कहीं इन्वेस्ट करेगी ना। तो जब ह्यूज फंड हो गए तो पूरी कंट्री का डेवलपमेंट में, मैं तो कहूंगा पूरी कंट्री के डेवलपमेंट में एक बहुत बड़ा रोल इंश्योरेंस कंपनी का होता है। तो कैपिटल फॉर्मेशन के थ्रू पूरी कंट्री का डेवलपमेंट हो गया। तो ये मैं आपको इंश्योरेंस को समझा रहा था, इंश्योरेंस क्या काम कर रहा है, सही मीनिंग को समझिए कि इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट हो गया दो लोगों के बीच में, जिसमें एक बंदा है दूसरे लोग दूसरे पर्सन को एश्योर कर रहा है कि भाई मैं आपके कोई रिस्क होता है मॉनेटरी तो मैं उसको आपको पे कर दूंगा, यानी कि आपके रिस्क को कम कर दूंगा। ये नहीं है कि मैंने आपको क्या नाम है फायर की पॉलिसी दे दी तो आपको आपके यहां कभी आग नहीं लगेगी, आग लग सकती है लेकिन उससे होने वाले नुकसान से आपको सेव कर रहा हूं।
अब इसके प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेंस, ये भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, आपको इसे ही समझना है एक्चुअली में। एक्चुअली में अगर आप थियोरेटिकल कोर्स पोर्शन इंश्योरेंस का पढ़ना चाहते हैं तो उसमें प्रिंसिपल्स, इसके थ्रू आप इंश्योरेंस के अंदर एंटर कर जाते हैं। जैसे कि अटमोस्ट गुड फेथ, इंश्योरेंस की पॉलिसी जब भी आप लेंगे तो आपको उस पॉलिसी से रिलेटेड जो बेसिक मटेरियल सब्जेक्ट है, मटेरियल पॉइंट्स हैं, आपको मेंशन करने होंगे। आप उन मटेरियल पॉइंट्स को इग्नोर नहीं कर सकते। अब कुछ कंपनियां तो जनरल पॉइंट्स पे क्लेम नहीं देती, लेकिन अब पॉलिसी बदल चुका है, सिस्टम बदल चुका है। मटेरियल फैक्ट यानी मटेरियल अटमोस्ट गुड फेथ का मतलब यह है कि भरोसा, कि आपने हर बात अपने भरोसे से सही कही है। कोई भी एग्जांपल ले लीजिए, सपोज कीजिए आप हार्ट पेशेंट हैं, तो जब इंश्योरेंस ले रहे हैं अपनी लाइफ का तो आपको बताना पड़ेगा कि आप हार्ट पेशेंट हैं। अब इसमें दूसरी बात हो सकती है, आपको खुद ही नहीं पता कि आप हार्ट पेशेंट हैं, तब तो आपने भरोसे के साथ भरा है ना, तो इंश्योरेंस कंपनी इस क्लेम को मना नहीं कर सकती है, क्योंकि मुझे खुद नहीं पता मैं हार्ट पेशेंट हूं। हार्ट पेशेंट का पता होगा जब ही तो मैं इसमें भरूंगा, अटमोस्ट गुड फेथ का मतलब। लेकिन जब मेडिकल होता है तो उसमें पता चल जाता है कि भाई हार्ट फेल से हुआ था और ये बीमारी इनको बहुत समय से चल रही थी, तो इंश्योरेंस कंपनी उसका क्लेम नहीं देगी। यानी मटेरियल फैक्ट को आपको समझिए कि जो मटेरियल फैक्ट है उसकी जो नॉलेज है वो आपको इंश्योरेंस कंपनी को देनी होगी। तो गुड फेथ का मतलब है भरोसा, यानी कि इंश्योरेंस कंपनी आप पर भरोसा कर रही है, आपके भरोसे पर पॉलिसी आपको दे रही है कि आपने जो इंफॉर्मेशन दी है कंपनी को वो सभी करेक्ट हैं, ठीक है। और अगर आप करेक्ट इंफॉर्मेशन नहीं देते हैं तो आपके इंश्योरेंस के क्लेम में आपको समस्या आएगी, और यदि आपने मटेरियल फैक्ट को ही छुपा लिया तो आपको क्लेम मिलेगा ही नहीं। समझ में आ गया? तो कंपनी जरूरी नहीं है कंपनी आपके मेडिकल कराए, छत्तीस चीज का नहीं करा रही कंपनी। कंपनी को लगता है कि मेडिकल कराया जाए, जैसे कि आपको खुद नहीं पता कि आपको हार्ट प्रॉब्लम है, तो उस कंडीशन में कंपनी फंस जाती है। भाई आपको खुद नहीं पता है, आपकी कोई मेडिकल हिस्ट्री नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है, तो उस समय अगर कंपनी आपका मेडिकल करा लेती है तो उन्हें फायदा रह जाएगा कि उसका पता चल जाएगा आपको हार्ट डिजीज है। तो हार्ट डिजीज है तो कंपनी मना कर देगी आपसे कि भाई मैं आपका हार्ट का इंश्योरेंस तो नहीं करेंगे, या करेंगे तो उसका प्रीमियम ज्यादा लेंगे। कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि मैं आपका इंश्योरेंस नहीं करा रहा, इंश्योरेंस कर दूंगा लेकिन उसके चार्जेस बाकी लोगों के कंपेयर में आपसे ज्यादा लूंगा। एक यंग पर्सन का इंश्योरेंस करूं, ठीक है ना, और एक बीमार आदमी का मैं इंश्योरेंस करूं, दोनों का सेम पॉइंट से कैसे कर दूंगा?
भाई एक में रिस्क ज्यादा है, एक में रिस्क कम है। रिस्क कम तो पॉलिसी अमाउंट कम प्रीमियम की, और उसमें प्रीमियम की अमाउंट ज्यादा है। तो आप कभी हेल्थ इंश्योरेंस लेंगे तो आप देख लेना, तो एज वाइज चाहे लाइफ इंश्योरेंस लीजिए उसमें भी यही है। तो मैं तो मैं जो यहां बता रहा हूं केवल ना लाइफ का बता रहा हूं ना हेल्थ का बता रहा हूं, मैं सारे इंश्योरेंस की बात कर रहा हूं, क्योंकि ये जो कंसेप्ट प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेंस है ये सारे इंश्योरेंस की बात चल रही है। वो तो टाइप्स ऑफ इंश्योरेंस के लिए मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सारी डिटेल समझाऊंगा। फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको ये प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेंस के एक एक पॉइंट को समझा देना चाहता हूं। ठीक है, इंश्योरेबल इंटरेस्ट, आप किसी चीज का इंश्योरेंस करा रहे हैं, उस चीज में आपका इंश्योरेबल इंटरेस्ट तो होना चाहिए। आप क्यों करा रहे हैं इंश्योरेंस? आप किसी और की प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस कराने लगे तो इंश्योरेंस कंपनी आपको क्लेम नहीं देगी। इंश्योरेंस आप उसी चीज का करा सकते हैं जो आपकी है, जिसके लॉस पर आपको लॉस होगा, जिसके लॉस से आपको लॉस होगा, तो इंश्योरेबल इंटरेस्ट आपका होना चाहिए उसमें। अगर आपका इंश्योरेबल इंटरेस्ट नहीं है तो उसका इंश्योरेंस कंपनी नहीं करेगी, ठीक है, और ना फिर आपको क्लेम देगी। आइडेमिनिटी, आइडेमिनिटी यानी कि मैं आपको आपके क्लेम की आइडेमिनिटी दे रहा हूं। आइडेमिनिटी से कहने का सेंस यह है कि जो आपको पॉलिसी, आपने पॉलिसी ली है, ठीक है, तो उस पॉलिसी के लिए मैं आपको पूरा पेमेंट करूंगा आइडेमिनिटी के लिए ना। तो आइडेमिनिटी यानी कि आइडेमिनिटी को हिंदी में कहते हैं कंपनसेशन। तो मैं आपको कंपनसेशन दूंगा, तो कंपनसेशन कितना दूंगा, कैसे दूंगा, आपने कितने की पॉलिसी ली है, आपने पॉलिसी जितने की ली है, जिस अमाउंट तक पॉलिसी ली है उस लॉस तक मैं आपको क्या नाम है आपका क्लेम पास करूंगा आइडेमिनिटी में। जस्ट सपोज कीजिए, या आप ऐसा ही मान लीजिए कि आपने पॉलिसी ली थी डेढ़ लाख रुपए की, आपका लॉस हुआ एक लाख रुपए का, तो मैं आपको एक पचास का पॉलिसी नहीं दूंगा, मैं आपको एक लाख रुपए आपको दूंगा, एक पचास नहीं दूंगा। समझ में आ रही है मेरी बात? नहीं आ रही है कि आइडेमिनिटी में कंपनसेशन मैं आपको उतना ही दूंगा जितना आपका लॉस हुआ है, और उस अमाउंट तक ही दूंगा जितने की आपने पॉलिसी ली है। पॉलिसी ली आपने डेढ़ लाख की, एक लाख का नुकसान हुआ तो एक लाख दूंगा, नुकसान हुआ आपका दो लाख रुपए का, आपने पॉलिसी ली है डेढ़ लाख की तो डेढ़ लाख दूंगा। आइडेमिनिटी, आइडेमिनिटी यानी कंपनसेशन। एक होता है प्रॉक्सिमेट क्लोज। प्रॉक्सिमेट क्लोज में आपको समझना होगा कि मैं आपका इंश्योरेंस जिस चीज के लिए कर रहा हूं, नुकसान उसी चीज से होना चाहिए। आपने पॉलिसी ली है फायर की, ध्यान से देना, आपने स्पेसिफिक पॉलिसी ली फायर प्रीमियम, केवल फायर प्रीमियम, तो फायर प्रीमियम आग लगेगी तो मैं आपको दूंगा, और आग नहीं लगेगी किसी और चीज से नुकसान होगा तो नहीं दूंगा। जैसे और अच्छा एग्जांपल लेते हैं, आपने मैराइन इंश्योरेंस लिया, समुद्र में इंश्योरेंस लिया आपने अपने सामान का कि वो डूब ना जाए पानी में, भाई पानी से सुरक्षा के लिए ले लिया आपने। अब चूहों ने काट दिया आपके उस सामान को, भाई शिप में चूहे भी हो सकते हैं, बहुत बड़े शिप होते हैं, तो आपको क्लेम नहीं मिल सकता है क्योंकि क्लेम तो पानी का था। अब उसकी जगह वो क्या काट देते, जहाज को काट देते और जहाज में पानी आ जाता और उस पानी से आपका नुकसान हो जाता तो क्लेम मिल जाता आपका, क्योंकि आपने क्लेम किसका लिया है? वाटर लॉस का। आपने क्लेम लिया है वाटर लॉस का, तो वाटर लॉस हुआ है, वाटर के कारण ही तो नुकसान हुआ है। तो यहां भी क्लेश देखिए, वही चूहे हैं, चूहों ने डायरेक्ट आपके सामान को काट दिया तो क्लेम नहीं दूंगा मैं आपको, लेकिन वो शिप को ही काट देते और उससे पानी घुस जाता और उससे नुकसान होता तो आपको क्लेम दे दूंगा मैं। तो प्रॉक्सिमेट क्लोज में जो आपको क्लेम मैं आपको दूंगा उसको समझिए आप, आ रहा है क्लियर नहीं? इसमें मैंने आपसे क्या कहा ऑटमस गुड फेथ में कि इंश्योरेंस कंपनी और आपके बीच में एक फेथ है, एक भरोसा है, और उस भरोसे के बेस पर ही आपकी पॉलिसी अडॉप्ट की गई है। तो इसमें जब आप इंश्योरेंस करा रहे हैं तो आप अपनी जानकारी से हर इंफॉर्मेशन को बिल्कुल करेक्ट देंगे, वरना इंश्योरेंस कंपनी आपको क्लेम नहीं देगी। आपका इंश्योरेबल इंटरेस्ट होगा तभी आप कंपनी आपको इंश्योरेंस उसका कराएगी, क्योंकि जब वो आपकी चीज ही नहीं है तो आपको इंश्योरेंस नहीं कराएगी। जैसे मैं और भी इसमें एग्जांपल भी ले सकते हैं, जैसे कि ट्रस्ट में रखी हुई प्रॉपर्टी है, तो ट्रस्ट की रखी हुई प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस करा सकता हूं, उसमें मेरा इंश्योरेबल इंटरेस्ट है, मेरी नहीं है लेकिन फिर भी करा सकता हूं क्योंकि मेरे पास ट्रस्ट में रखी हुई है। आइडेमनिटी, इसमें मैंने आपसे कहा कि कंपनसेशन मैं आपको उतनी ही अमाउंट का दूंगा जितनी अमाउंट का एक्चुअल में लॉस हुआ है, up to policy, up to policy. Policy 1,50,000 की है, लॉस एक का है तो मैं आपको 1 लाख रुपए दूंगा। पॉलिसी है 1 लाख की, नुकसान हुआ है 1.5 लाख का, तब भी मैं आपको 1 लाख ही दूंगा क्योंकि मैंने पॉलिसी आपसे 1 लाख की ली है। ठीक है, प्रॉक्सिमेट क्लोज समझ में आ गया। लॉस, लॉस का कॉज वही होना चाहिए जिस कॉज के लिए आपने पॉलिसी ली है। सबऑर्गेशन, सबऑर्गेशन में क्या है आप इसे समझिए। सबऑर्गेशन का मतलब है कि यदि मैं आपका क्लेम पास कर देता हूं, इसके लिए बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल आप ऐसे ले सकते हैं। कार के एग्जाम्पल बहुत अच्छा सुटेबल इस पर आएगा। एक कार है, उसका इंश्योरेंस कराया, कार में आग लग गई, 5 लाख की गाड़ी थी, कंपनी ने आपको 5 लाख का इंश्योरेंस पास करा दिया, सेटिस्फाइड हो गया ना कि भाई आपने 5 लाख रुपए की गाड़ी नहीं खरीदी, उस गाड़ी का आप 5 लाख रुपए का कंपनी ने इंश्योरेंस कराया था, गाड़ी में आग लग गई, गाड़ी नष्ट हो गई, कंपनी ने आपको 5 लाख रुपए दे दिए, तो वो गाड़ी अब कंपनी की है, आपकी नहीं है जली हुई गाड़ी। सो दूसरा एग्जांपल लीजिए, आपकी गाड़ी चोरी हो गई, उस पर 5 लाख रुपए का इंश्योरेंस था, कंपनी ने आपको 5 लाख का चेक दे दिया, एक साल बाद वो गाड़ी मिल जाती है। तो एक साल बाद जब वो गाड़ी मिल जाती है तो वो गाड़ी आपकी नहीं है, वो इंश्योरेंस कंपनी की है, क्योंकि उस पर पूरा अधिकार इंश्योरेंस कंपनी का है, क्योंकि कंपनी ऑलरेडी उसका क्लेम आपको दे चुकी है। ठीक है, सबऑर्डिनेशन। कंट्रीब्यूशन, समझ रहे ना? प्रॉक्सीमेट क्लोज हो गया, सबऑर्डिनेशन हो गया और अब हो गया कंट्रीब्यूशन। ये कंट्रीब्यूशन क्या है? कंट्रीब्यूशन ये है कि हो सकता है कि आपने अपनी एक ही प्रॉपर्टी के लिए कई कंपनियों से इंश्योरेंस पॉलिसी ली हुई हो, समझ रहे ना? एक लॉस के लिए आपने दो तीन कंपनियों से इंश्योरेंस पॉलिसी ली, दो तीन का दो मान लेता हूं मैं, आपने अपने गोडाउन के पॉलिसी दो कंपनियों से ले रखी थी, दो लाख की एक से ले रखी थी, दो लाख की एक से ले रखी थी, ठीक है। आपको दो लाख रुपए का लॉस हो गया और आपने एक कंपनी से दो लाख रुपए ले लिए, तो अब दूसरी कंपनी से दो लाख रुपए और नहीं ले सकते क्योंकि आपका एक्चुअल लॉस तो दो ही लाख रुपए का है। कंफ्यूज हो रहे तो फिर देखिए, मान लो आपने तीन लाख रुपए की एक पॉलिसी ली, आपका दो लाख रुपए का लॉस हुआ, तीन तीन लाख की दो कंपनियों से ली, आपका दो लाख का लॉस हुआ, आपने क्लेम लगाया और एक कंपनी से आपने अपना क्लेम ले लिया, और आप दूसरी कंपनी में क्लेम लगाएं फिर दो लाख रुपए ले लें, ऐसा संभव नहीं है। आपका जो लॉस एक्चुअल में हुआ है, इंश्योरेंस केवल आपको उतनी अमाउंट का ही मिलेगा, यानी कि जो दूसरी कंपनी है उससे कंट्रीब्यूशन पहली वाली कंपनी लेगी जिसने आपको दो लाख रुपए का अमाउंट पे किया है, क्योंकि वो रिस्क दो लोगों के पास था तो वो दो लोग बियर करेंगे, तो आधा लॉस दूसरी कंपनी से चार्ज करेगी पहली वाली कंपनी जिससे आपने ऑलरेडी क्लेम ले लिया है। कंफ्यूजन तो नहीं है? ऐसा नहीं है कि दो लाख उससे भी ले लिए, दो लाख उससे, चार लाख नहीं मिलेगा आपको, वो कंपनियां आपस में कंट्रीब्यूट करेंगी। क्लियर है? एक होता है मिटिगेशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट। जनरली लोग भूल जाते हैं कि मैंने इंश्योरेंस करा लिया तो मेरा तो है ही नहीं, मुझे क्या मतलब, इंश्योरेंस कंपनी जाने, समझ ना, मैंने तो इंश्योरेंस करा रखा है, लगती हो लग जाने दो आग, अरे फूक जाता है फूक जाता है, मेरा क्या जा रहा है, मैंने तो पचास लाख का इंश्योरेंस ले रखा है भैया, मेरा तो नुकसान होता हो और दो चार का मन करता हो तो पेट्रोल छिड़क दो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैंने तो कंपनी से पचास लाख का इंश्योरेंस ले लिया, पचास लाख का ही नुकसान है, मुझे तो कंपनी पचास लाख रुपए देगी, कंपनी आपको पांच रुपए नहीं देगी। अगर कंपनी यह साबित कर देगी कि आपने ऐसा कोई वर्क किया ही नहीं जिससे लॉस ना होता, आपने कुछ सेफ्टी करी ही नहीं, आपने उस नुकसान को कम करने के लिए कुछ नहीं किया, तो कंपनी आपको क्लेम नहीं देगी। <coughs> मिटिगेशन में का मतलब यह है कि आपने इंश्योरेंस तो करा लिया, एग्री हूं मैं, इंश्योरेंस है आपका, आपको पचास लाख रुपए तक का नुकसान कंपनी देगी, लेकिन वो तब देगी जब आप इस तरीके से रिएक्शन करेंगे कि वो लॉस आपका हो रहा है। यदि आपके गोडाउन में, दुकान में, फैक्ट्री में आग लगी है तो उस फैक्ट्री में आग लगने की सिचुएशन में यदि आपने इंश्योरेंस नहीं कराया होता तो आप क्या-क्या करते, वो सब आपको करना है तो क्लेम है।
आपको पता चल गया आग लग गई है, आपने क्या जल जाने दो, मुझे क्या करना है, मेरा तो इंश्योरेंस है, पचास लाख रुपए कंपनी पे कल क्लेम कर दूंगा, कंपनी क्लेम नहीं देगी। आपको पता चला आग लगी है, तो अगर आपने इंश्योरेंस नहीं कराया होता तो क्या करते? फटाफट उठते तुरंत, सबसे पहले फायर ब्रिगेड फोन करते नहीं करते, फायर ब्रिगेड को फोन करते, तुरंत फैक्ट्री में पहुंचते, उसको बुझाने के लिए जो आप पर बनता वो आप करते, करना ही पड़ता। यदि आपने इंश्योरेंस नहीं कराया होता तो आपको वो सारे स्टेप फॉलो करने ही पड़ेंगे, तभी कंपनी आपको क्लेम देगी। यानी कि मिटिगेशन का मतलब है कि सेफ्टी आपको करनी ही है, आप इससे निफराम नहीं हो सकते कि इंश्योरेंस है, यानी कि आपको उसका पूरा का पूरा वर्क ऐसे करना पड़ेगा जैसे कि वो इंश्योरेंस नहीं होता तो क्या करते। तो ये सारी चीजें आपको समझनी है। ये सेवंथ के सेवन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इसको माइंड में फीड रखिए। तो आप बताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो सबसे जरूरी चीज़ है वो ये है कि यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकॉन प्रेस नहीं किया है तो बेल आइकॉन प्रेस करें, जिससे कि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you, मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।